राजन अपने घर पर चुपचाप एक चारपाई पर लेटा हुआ था कि तब ही कोई उसके घर का दर्वाजा बुरी तरह से पीटने लगा राजन की पत्नी नंदा रसोई में खाना बना रही थी राजन ने उठकर दर्वाजा खोल दिया राजन के सामने गाहों का साहुकार संपत राए खड़ा था संपत राए राजन को क्रोध भरी नजरों से देखते हुए बोला देखने में तो तुम बहुत भोले भाले लगते हो राजन लेकिन अंदर से तुम इतने जूटे होगे मैंने कभी सोचा भी नहीं था आखर मैंने ऐसा क्या कर दिया भूल गए आज तुम्हें मेरे पैसे लोटाने थे मुझे पता है संपत जी कि मुझे आपको पैसे लोटाने हैं लेकिन अभी तो दिन गुजरने में पूरे छे घंटे बचे हैं शाम तक इंदिजार तो कर लिते आप नहीं मैं शाम तक इंदिजार नहीं कर सकता मुझे मेरे पैसे अभी के अभी चाहिए देखिए इस वक्त मेरे पास पैसे नहीं है आप तो जानते हैं संपत जी कि मेरा शहर में बहुत बड़ा बिजनस था अचानख बिजनस से नुकसान हो जाने के वज़े से मुझे अपना घर बार अपना शहर सब छोड़ना पड़ा मजबूरी में मुझे यहां गाउं में आकर बसना पड़ा आप तो मेरे बारे में सब जानते हैं बस करो बस करो तुम्हारे इन कहानियों को सुन सुन कर तो मेरे कान पक गए औरे तुम्हारा बिजनस अगर डूप गया तो तुम मुझे भी डूपा दोगे क्या अरे पूरे तीन महीने का वादा करके पैसे तो लेकर गये थे आज पांचवा महीना लग गया आप चिंता मत कीजे संपत जी मुझे पूरा यकीन है कि आज शाम तक पैसों का कहीं न कहीं स इंतिजाम हो जाएगा जैसे ही इंतिजाम होगा मैं खुद आकर आपके पैसे लोटा दूगा राजन की बात सुनकर संपत्राइग गुस्से से बुरा भला बोलकर वहां से चला गया राजन अपनी आखों में आसु लिये हुए चारपाई पर बैठ गया कि तब ही उसकी पत्नी नंदा उसके पास आकर बोली आपने उससे जूट क्यूं बोला कि आपके पास पैसे आ जाएंगे शाम तक पैसे कहां से आएंगे आपके पास कल मैंने अपने दोस्त नितिन से बात की थी आज वो कुछ पैसे मुझे दे जाएगा कब तक अपने आपको जूटी तसली देते रहोगे अरे बुरे वक्त में कोई किसी के साथ नहीं होता तो फिर तुम ही बताओ नंदा मैं क्या करूँ मेरी वज़े से शादी के बाद तुम्हारी पढ़ाई अधूरी रह गई अगर मेरा बिजनेस पर बाद नहीं होता तो तुम बहुत बड़ी साइंटिस बन सकती थी चिंता मत कीजे मैं अभी एक अपने प्राइवेट प्रोजेक्ट में जी जान से लगी हुई हूँ मुझे पूरी उमीद है कि मैं सफल हो जाओंगी किस प्रोजेक्ट की बाद कर रही हो तुम नंदा इस प्रोजेक्ट को करते हुए तुम्हें पूरे दो साल हो गया है पहले तुम्हारा शेहर में मजाक उड़ता था और अब गाओं के लोग भी तुम्हारा मजाक उड़ाते हैं अगर ऐसा ही रहा तो मुझे मजबूरन नदी में डूप कर आत्मत्या करनी पड़ेगी राजन आखों में आसू लिये हुए वहां से चला गया और सारा दिन वो अपने दोस्त नितिन का इंतजार करता रहा मगर नितिन वहां पर नहीं आया नंदा जानती थी कि नितिन राजन को सिर्फ और सिर्फ बेवकूव बनाता है दरसल नंदा शादी से पहले साइंटिस बनने की तयारी कर रही थी और वो साइंटिस बनने के लिए पूरे मेहनत और लगन से पढ़ाई में जुटी हुई थी मगर पढ़ाई के बीच में ही नंदा का राजन से विवाह हो गया विवाह के बाद राजन ने नंदा को अपनी पढ़ाई जारी रखने के लिए कहा नंदा खुश हो गई मगर किस्मत को कुछ और ही मन्जूर था अचानक राजन का बिजनिस तबाह हो गया और शहर में उसके उपर बहुत सारा करजा हो गया राजन को रातो रात शहर छोड़कर अपने गाउं में आकर बसना पड़ा जहां उसके माता पिता बरसो पहले रहा करते थे घर के काम से फ्री होकर नंदा अपने प्रोजेक्ट में जुट गई राजन कहां है जी वो दोपहर से ही घर पर नहीं लोटे अगर वो आये तो बोल देना कि संपत अपने पैसे मांगने के लिए आया था और वैसे ये तुम क्या बना रही हो जी मैं बहुत सालों से एक रोबोट बनाने की तयारी कर रही हूँ जो बिल्कुल इंसानों की तरह वेभार करेगा नंदा की बात सुनकर साहुकार अपने साथी भीमा के साथ बुरी तरह से हस्ता हुआ बोला हाहाहा इससे तो अच्छा है कि तुम इस कबार को किसी भंगार में बेश दो और मेरे पैसे चुका दो सेड़ जी सही कह रहे हैं और तुम इस बेकार के कामों की जगे इनके घर के बरतन माच दिया करो तो तुमारी कुछ आमदनी हो जाया करेगी संपत और भीमा नंदा का मसाक उड़ाते हुए वहाँ से चले गए नंदा को उन दोनों की बात अंदर तक चुप गई गर पर बरतन ही मांजने का काम करूं तो मुझे साधा अमदनी हो जाएगी नंदा ने इतना बोला ही था कि तभी उसके कानों में किसी के कराने की आवास तक राई नंदा चौक कर एधर उधर देखने लगी मगर उसने देखा कि आवास कहीं और से नहीं बलकि रोबोट से आ रही थी उसने देखा कि रोबोट की आँखों में आसू थे ये मैं क्या देख रही हूँ? कहीं ये मेरी आँखों का ब्रह्म तो नहीं? तभी वो रोबोट नंदा की और देख कर बोला नहीं मा ये तुम्हारी आखों का ब्रह्म नहीं बलकि सच है आपने मुझे इतनी जोर से जमीन पर पटका की दर्द से मेरा शरीर दुख रहा है नंदा पटी-पटी आखों से अपने इस प्रयोग को विसमे भरी नजरों से देखने लगी नंदा को नहीं पता था कि उसका पती राजन भी इस द्रिश्य को देख रहा था तुमने तो वाकई कमाल करक्या नंदा ये तो बिलकुल हू बहू इंसानों की तरह वेवार कर रहा है मैंने तुमसे कहा था ना कि मुझे पूरा यखीन है मैं अपने प्रयोग में सफल हो जाओंगी क्योंकि आपने ही मुझे बनाया है मा जब संपत और कालिया आपका मजाक उड़ा रहे थे तब मुझे बहुत गुसा आ रहा था लेकिन मैं चाह कर भी कुछ नहीं कर पा रहा था मगर जैसे ही आपने मुझे जमीन पर पटका मुझे अपने शरीर में जान आती हुई महसूस हुई अब मैं स्वैम को बहुत ही बलशाली महसूस कर रहा हूँ मैं इंसानों की तरह सोच और समझ सकता हूँ मुझे तुम्हारी बात पर यखीन है बेटा तुम्हारी आखों के आसू बता रहे हैं कि तुम्हारे अंदर इंसानों के जैसे इमोशन्स भी हैं आप चिंता मत कीजे मैं अब आ गया हूँ ना मैं पिताजी के काम में उनका हाथ बटाऊंगा मैं कुछ भी कर सकता हूँ मैं हल भी चला सकता हूँ खेती भी कर सकता हूँ और बिजनिस भी कर सकता हूँ राजन नंदा की ओर देख कर बोला ये कैसे संभा हो सकता है? हो सकता है राजन, बिल्कुल हो सकता है, मैंने इसके दिमाग में लाइबरेडी की सैकडो किताबे अपलोड कर रखी है, इसके दिमाग में ग्यान का भंडार है उस दिन से नंदा का रोबोट बेटा दूसरों के खेतों में हल चलाने का काम करने लगा वो रोबोट पूरे दिन का काम एक घंटे में ही कर देता देखते ही देखते राजन के पास पैसों के बारिश होने लगी कुछी दिनों में उसने संपत का करजा चुका दिया और वो खुद का वेवसाय करने की सोचने लगा पर ये बात संपत को बिलकुल भी पसंद नहीं आई संपत एक दिन भीमा से बोला राजन का पिता भी एक बहुत ही काम्याब आदमी था मैं कभी भी उससे आगे नहीं बढ़ पाया सुचा था कि इसके बेटे को बार बार बैज़त करूँगा मगर उसकी पत्नी ने तो कमाल कर दिया और इससे भी ज़्यादा चिंता की बात ये है सेट जी कि वो रोबोट पचास लोगों का काम कुछी घंटों में कर देता है हमें बहुत जादा नुकसान उठाना पड़ रहा है लेकिन चिंता मत कीजिए आखिर वो रोबोट सिर्फ और सिर्फ एक लोहे का टुकड़ा है कल मैं कुछ आदमियों के साथ जा कर उसके टुकरे टुकरे कर दूँगा और तुम्हारे साथ मैं भी चलूँगा भीमा मैं अपनी आखों से उस रोबोट के टुकरे होते हुए देखना चाहता हूँ अगली रात भीमा संपत को लेकर कुछ आदमियों के साथ राजन के घर पर पहुँच गया और अचानक उसने लाठी और डंडो से रोबोट के उपर हमले करने शुरू कर दिये अचानक हुए हमले से रोबोट गिर गया तब ही वहाँ पर नंदा और राचन दोड़ते हुए आ गए ये क्या कह रहे हो तुम लोग दिखाई नहीं देता क्या तुम है माफ करना नंदा हमारे पास इसके अलावा और कोई चारा नहीं है अगर तुम्हारा ये रोबोट ऐसे ही गाओं का काम करता रहा तो फिर हम गरीब और बेसाहरा लोगों को अपना गुलाम बनाएंगे प्लीज मेरे बेटे को छोड़ दीजे राजन ये सिर्फ एक लोहे का टुकड़ा है तुम्हारा बेटा नहीं लोहे का टुकड़ा तुम्हारे लिए होगा मेरे लिए तो ये मेरे जिगर का टुकड़ा है अचानक रोबोट के शरीर में बिजली जैसे फुर्ती आ गई और उसने उठकर संपत और भीमा को हवा में बुरी तरह से उच्छाल दिया वो दोनों मूँ के बल किरे और डर से थर-थर कापने लगे सेजी इस रोबोट के अंदर तो बहुत जान है बिल्कुल सही कह रहे हो भीमा अपनी जान बचानी है तो यहां से भागो वो दोनों डर कर उसी रात गाउं छोड़कर भाग गये और देखते ही देखते दंदा का बेटा रोबोट पूरे विश्व में मशहूर हो गया एक गाउं में हीरालाल नाम का एक आलसी किसान अपनी पत्नी सरला के साथ रहता था वो दिन रात बड़े बड़े सपने देखता रहता था उसकी पत्नी दिन रात खेतों में मेहनत करती और हीरालाल पूरे दिन पेर की छाया में बैठ कर अपने सपनों में खोया रहता उसके पास संपत्ती के नाम पर थोड़ी सी जमीन, एक जोपड़ी और सिर्फ दो बैल थे शादी के काफी साल बाद भी वो संतान सुख से वंचित था उसकी पत्नी अपने पती के आलस से बहुत परिशान रहती थी आज भी उसकी पत्नी जब खेट से वापस लोटी तो हीरालाल को आराम करते हुए देखकर वो आग बबूला हो गई सारा दिन बैलो की तरह खेतों में काम करती हूँ फिर उपर से घर पर आकर सारा खाना भी बनाना पड़ता है और तुम सारा दिन चार पाई ही तोड़ते रहते हो अरे क्यों चिंता करती हो सरला बस कुछ दिनों की बात और है उसके बाद हम दुनों पैसों में नहाएंगे हीरा लाल की बात सुनकर सरला अपना माथा पीठ कर बोली कुछ दिनों में क्या हो जाएगा जी हे भगवान मेरी तो किस्मत ही फूट गई कि मुझे तुम्हारे जैसा आलसी पती मिला काम धंदे में हाथ तो बटाते नहीं हो बस पड़े पड़े मुंगेरी लाल के जैसे हसीन सपने देखते रहते हो तुम्हारे बेतु के सपने सुनते ही मेरा आधा जीवन कट गया एक तो भगवान ने मुझे तुम्हारे जैसा आलसी पती दिया और उपर से संतान सुक से भी वंचित कर दिया तब ही वहाँ पर जमीनदार सूरत सिंग अपने आदमियों के साथ हीरा लाल के घर में घोसाया और उसने क्रोधित होकर हीरा लाल से कहा मुझे मेरे पैसा वापस चाहिए हीरा लाल मैं कुछ दिनों में आपकी एक एक पाई लोटा दूगा जमीनदार साहब हीरा लाल तू पिछले छे महीनों से मुझे ऐसे ही बोलकर बेवकुफ बना रहा है और मैं हर बार तेरी बात पर विश्वास कर लेता हूँ लेकिन आज मैं खाली हाथ नहीं जाऊंगा मुझे आज अभी और इसे वक्त अपने सारे पैसे चाहिए हे भगवान, क्या ये तुमसे भी पैसे लेकर आये हैं? मुझसे क्या पूछती हो? अपने इस निकम मैं पती से क्यो नहीं पूछती? काम का ना काज का, दुश्मा नाज का जमिनदार की बात सुनकर सरला फूट फूट कर रो कर कहने लगी ए भगवान, ये कैसा पती दिया है तुने, मैं इनकी कर्जे चुका चुका कर तंग आ चुकी हूँ, कल ही तो मैंने बिर्चु नाई को पैसे दिये थे, ये उससे भी पैसे लेकर आ गए थे अपनी पत्नी को रोते हुए देख, हीरा लाल भावुख हो गया, वो हाथ जोड़ते हुए सूरत सिंग से बोला मुझे थोड़ी से मोहलत और देती जिये, मैं इस बार पक्का वादा करता हूँ, कि मैं कुछ दिनों में आपकी सारी रकम लोटा दूँगा मैं कैसे यकीन कर लो, तो दिन भर कुछ काम तो करता नहीं है, तेरी पत्नी ही तेरे घर का खर्चा चलाती है कल से मैं भी अपनी पत्नी के साथ खेतों में काम करूंगा, मैं भी एक किसान हूँ, मैं भी मेनत कर सकता हूँ हीरा लाल मेरा एक उसूल है जब भी मैं किसी के घर पर अपना करजा लेने जाता हूँ तो खाली हाथ नहीं लोड़ता असल तो मैं तुमसे बाद में वसूल लूँगा पर ब्याज आज तो मैं अभी इससे वक्त लेकर जाऊंगा सूरत सिंग की बात सुनकर सरला फूट फूट कर रोने लगी सरला को रोता देख सूरत सिंग मजाक उड़ाने वाले अंदाज में बोला रो मत सरला बहन मुझसे किसी का रोना देखा नहीं जाता मैं तुम्हारे बैल ले जा रहा हूँ लेकिन उसके बद्ले में ये मुर्गी तुम्हारे लिए दे कर जा रहा हूँ तुम तब तक इस मुर्गी से अपने खेतों में हल चला लेना वो उन लोगों का मजाक उड़ाता हुआ वहां से चला गया सरला फूट फूट कर रोने लगी हे भगवान तुने हमें संतान सुक से वंचित क्यों रखा आज अगर मेरा कोई बेटा होता तो उस जमिनदार की इतनी हिम्मत नहीं होती कि वो हमारे बैल ले जा सकता रो मत सरला भगवान पर विश्वास रखो वो हमारी मदद जरूर करेगा भगवान भी तुम जैसे आलसी लोकों की मदद नहीं करता लो पकड़ो ये मुर्गी और जाओ खेतों में और खेत जोत कर दिखाओ इतना कहकर सरला गुस्से में घर से बाहर चली गई और कब हीरालाल लेट कर सोचते सोचते गहरी नीन में सो गया उसे पता ही नहीं चला सुबह जब हीरालाल की आँख खुली तो उसके सामने एक पीले रंग का अंडा पड़ा हुआ था वो अंडा चमक रहा था उसने अंडे को उठा कर देखा तो वो अंडा सोने का था हीरालाल ने तुरंत अपनी पत्नी को उठाया हीरालाल ने वो अंडा सरला को पकड़ा दिया हाँ सरला अब हम इस सोने के अंडे को बजार में बेच कर जमिदार का सरा करजा चुका देंगे और देखते ही देखते हम माला माल हो जाएंगे सरला के हाथ से अंडा गिरगर तूट गया तूटे अंडे में से सोने की पीली-पीली किरने फूट पड़ी और देखते ही देखते उन किरनों ने एक इंसान का रूप धारन कर लिया मगर उसका पूरा शरीर पीला सोने के जैसा था ये देखकर सरला और हीरालाल डर गए उन्हें डरा देखकर सुने का इंसान बोला डरो मत अंडा आपके हाथों से ठूटा है तो मैं आपका पुत्र हूँ और आज से आप मेरी माँ ये सुनकर सरला की आखों में आसु आ गए लगता है भगवार ने मेरी सुन ली अगर मेरा बेटा होता तो मैं उसका नाम रमेश रखती आज से मैं तुझे रमेश कहकर बुलाऊंगी आप दोनों अब बिल्कुर भी परिशान ना हो आज से मैं हल चलाऊंगा लेकिन तुम कैसे चलाऊगे बेटा बैल तो समिंदार छीन कर ले गया है आप चिंता मत कीजिये मां मुझे हल चलाने के लिए बैल की जरूरत नहीं है मुझे में अकेले ही सौ बैलो की शक्ती है उस दिन के बाद रमेश हीरालाल के खेतों में हल चलाने लगा और इसी बीच रमेश हीरालाल के लिए सगे बेटे से भी बढ़ कर हो गया कुछी महीनों में हीरालाल की फसल तयार हो गई मगर फसल जैसे ही कटी तो सारी की सारी फसल सोने की बन गई ये सब आपका है बाबा आपकी एक्षा थी कि आप बहुत ज़्यादा अमीर बने समझ लेजिए कि भगवान ने आपकी एक्षा पूरी कर दी है रमेश ने ये बोला ही था कि जमीनदार सूरत सिंग अपने कुछ आदमी के साथ वहाँ पर आ पहुँचा और चीक कर बोला हीरालाल मुझे मेरे मुर्गी वापस कर मैं जानता हूँ उस मुर्गी ने तुझे सोने का अंडा दिया है और उसी सोने के अंडे से तेरा ये बेटा निकला है जब तेरे घर पे ये चमतकार चल रहा था तो उस वक्त मेरे घर पर बड़तर माजने वाली नौकरानी दूर से इस मंजर को देख रही थी मगर उस बेवकूफ औरत ने मुझे ये घटना आज बताई और हाँ तेरी ये सोने की फसल भी मेरी है तुम चाहो तो ये सारे सोने की फसल ले जाओ मगर मुझे से मेरे बेटे को मत चीनो मुझे सिर्फ मेरा बेटा चाहिए ये फसल नहीं तु एक नंबर का बेवकूफ आत्मी है हिरलाल मुझे ये तेरा सोने का इंसान नहीं चाहिए मुझे वो सोने का अंडा देने वाली मुर्गी और ये फसल चाहिए तभी वहाँ एक रिशी प्रकट हुए और गुस्से से जमीनदार की ओर देख कर बोले ये जादोई मुर्गी मुझे एक देवता ने भेट की थी मैं ध्यान में मंगन था और तू उसी का फाइदा उठा कर इस मुर्गी को चुरा कर ले आया बेवकूफ मैं तुझे श्राब देता हूँ तू अभी और इसे वक्त पत्थर का बन जा रिशी के इतना कहते ही जमिनदार और उसके सारे आदमी पत्थर के बन गए और वो मुर्गी उस रिशी के पास आ गई रिशी ने हीरा लाल से कहा क्या तुझे ये सोने की फसल चाहिए नहीं मुझे सिर्फ रमेश चाहिए हीरा लाल की बात सुनकर रिशी ने मस्कुरा कर कहा अगर तु सोना मांगता तो मैं तुझे भी पत्थर का बना देता चाह ये सोने की फसल भी तेरी और ये सोने का इंसान भी इतना कहकर रिशी और वो मुर्गी वहां से गायब हो गए हीरा लाल के सारे सपने सच हो गए थे